Okay, hello and welcome to cashparency.org and this is the second video. ये algotest के ऊपर एक और वीडियो है जहां मैंने एक strategy और फाइंड आउट किया है और वो मैं शेयर करना चाहता हूँ। मैं कुछ भी कहूँ उससे पहले आपको एक जनरल रिस्क डिस्क्लोजर देना चाहूँगा। स्टॉक मार्केट में पास्ट परफॉर्मेंस कभी भी फ्यूचर की गारंटी नहीं देता है एंड ये एक एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया हुआ वीडियो है। इसमें आप ऐड ऑन कर सकते हैं एंड बहुत कुछ कर सकते हैं अपने हिसाब से। Uh, मैं क्या करता हूँ, मैं बेसिकली आपको गाइड करता हूँ how you can you know combine algorithm with stock market to get better results. आने वाले टाइम में एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग ही फ्यूचर है, क्योंकि most of the time US market में देखें तो एल्गोरिथम्स को बहुत ज़्यादा वेटेज मिला है स्टॉक मार्केट में। अब इंडिया में भी मोस्टली ये ट्रेंड फॉलो होगा, तो हम अभी जाके देखेंगे कि strategy क्या है। ये strategy algotest पे बना हुआ है, ये एक option buying strategy है। मैंने आज ज़्यादा कुछ नहीं किया, आज जस्ट इस वीडियो को सिंपल रखा, टू द पॉइंट रखा एज यूजुअल जैसे कि मैं रखता हूँ। तो चल के देखते हैं। एक सिंपल banknifty का option buying strategy है और यहाँ एक मिनिमम रिस्क के साथ आप काम कर सकते हैं। हम इस strategy को मैंने ऑलरेडी बना रखा है, पर मैं आपके सामने इसको ट्वीक करूँगा, बहुत सारी और भी चीज़ें देखेंगे, ठीक है। तो डायरेक्टली चलते हैं मेरे ब्राउज़र पे। ये आप जब algotest पे आओगे ना तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। तो बेसिकली अगर आप algotest के अकाउंट बना चुके हो तो इट्स ओके, अगर आपने नहीं बनाया तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उससे जाके आप algotest की strategy, algotest के प्लेटफॉर्म पे अपना आईडी बना सकते हो। आपको 25 Backtest फ्री मिलेगा, दैट मीन्स आप 25 बार किसी strategy को टेस्ट कर सकते हो और ये वाली strategy को भी। तो ये strategy बेसिकली मैंने अभी बनाया है, तो आप देख सकते हो ये strategy banknifty पे काम करेगा। तो आपको यहाँ पे banknifty चूज़ करना है। अंडरलाइंग में कैश होना ज़रूरी है, तो to be very clear I wanted you to be on cash side. Entry और एग्जिट टाइम 9:35 और 3:15 ही रहने देते हैं और कंप्लीट होगा इसका स्क्वायर ऑफ, आपको कंप्लीट पे सेलेक्ट करना है। नाउ हम यहाँ पे लेग ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमें तीन लॉट्स के साथ काम करना है। आने वाले आ, अभी वीडियो में जब हम आगे जाएंगे तो मैं आपको बताऊंगा मैंने यहाँ तीन चूज़ क्यों किया है। हमें बाय करना है, देन हमें कॉल चूज़ करना है, वीकली एक्सपायरी होनी चाहिए, स्ट्राइक प्राइस में एटीएम होना चाहिए। आप ओटीएम के साथ भी टेस्ट करो, 25 Backtest आपके पास है, आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हो। अब यहाँ एक और चीज़ है, और जो स्टॉप लॉसेज है वो 25 पॉइंट पे है, दैट मीन्स नॉट 25 पॉइंट। यहाँ देखोगे ना आप जब इस पर क्लिक करोगे तो अंडरलाइन के पॉइंट्स हैं, परसेंटेज है, अंडरलाइन के परसेंटेज है। तो मतलब यहाँ जो 25 पॉइंट है वो आपके ऑप्शंस का पॉइंट है, ना कि अंडरलाइन का। एंड डोंट बी अफ्रेड, आपको हमेशा 25 का नहीं होगा। यहाँ पे मैंने कुछ और भी सेटिंग्स कर रखा है।
और यहाँ जो स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे वो हम दस रुपये जब हम प्रॉफिट में होंगे तो हम अपने स्टॉप लॉस को पाँच पॉइंट्स को मूव कर लेंगे। नाउ यहाँ पे जब आप आओगे ना, सिंपल मोमेंटम को ऑन करोगे, यहाँ बहुत सारा ऑप्शन आएगा, तो बी मेक श्योर आपको अंडरलाइंग परसेंटेज अप, ये अप का एरो है ना, इसको सेलेक्ट करके रखना है और यहाँ ज़ीरो पॉइंट टू डालना है, ज़ीरो पॉइंट टू, ठीक है। हम एक मोमेंटम स्ट्रैटेजी बना रहे हैं तो point two will be great. यहाँ हम ओवर ओवरऑल स्टॉप लॉस जो एक दिन में लेंगे तो जो मैक्सिमम स्टॉप लॉस हम लेना चाहते हैं वो एक दिन में वो दो हज़ार का है। री एंट्री ऑन एस एल हम इसको चार करेंगे, पर पहले हम ऐसे सिंपली टेस्ट करते हैं, फिर री एंट्री ऑन एस एल हम चार सेलेक्ट करके देखेंगे। अब हम प्रॉफिट को लॉक भी करेंगे, जब हम थाउजेंड रुपीज़ के प्रॉफिट पे रीच करेंगे तो हम फाइव हंड्रेड रुपीज़ को लॉक कर लेंगे। मैं इसको ट्वेंटी ट्वेंटी टू से ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक के लिए बैक टेस्ट रन कर रहा हूँ। अभी रिजल्ट्स आपके सामने आएगा। बेसिकली ये एक ना फ्रेम देता हूँ मैं आपको ताकि आप आ, सोच सको कि और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। बेसिकली आप तो algotest को आप ट्रेडिंग व्यू के साथ भी इंटीग्रेट कर सकते हो। मैं बहुत दिनों से वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ ट्रेडिंग व्यू से कैसे इंटीग्रेट करते हैं, एंड जल्दी बनाऊंगा, पर उससे पहले मेरे पास क्वांटमैन की भी स्ट्रैटेजी है तो मोस्ट प्रोबेबली वो भी अपलोड हो जाएगी इस स्ट्रैटेजी के दो तीन बाद दिन बाद, अगर अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो। मेरी वीडियोस कुछ लोगों को अच्छी लगती है, कुछ लोगों को नहीं लगती है, and I can't help about this. तो ये बैक टेस्ट रन हो रहा है। I don't know why it's taking too much time. Let it be. sixty five credits we have. तब तक हम जल्दी से क्रेडिट बाय कर लेते हैं। हंड्रेड क्रेडिट्स को मैं बाय करता हूँ। Okay, we bought hundred credit and backtest is still running. Let's see what happens. Do you have a good internet? Okay, internet is working fine, so there is a problem with this. Okay, let's uh, do it again. Let's refresh the page and then we will click on start. At least one lakh. Fuck. Okay, sorry for the bad words. Start backtesting. Okay, here we have the results. तो हमने री एंट्री का यूज़ नहीं किया है एंड देन स्टिल पहले साल में one lakh thirty six thousand three lots के साथ हमने बैक टेस्ट किया है, देन सेकेंड फोर्टी टू, और अभी जो ईयर चल रहा है आई थिंक तीन महीना। तो आप यहाँ देखोगे ना प्रॉफिट स्टॉप लॉसेस बहुत छोटे छोटे, कभी कभी प्रॉफिट्स भी छोटे हैं, पर कभी कभी you will see a huge profit, you will see a huge profit, huge. ठीक है, यहाँ आप डेट के साथ भी प्ले अराउंड कर सकते हो, वीक डेज के साथ भी कर सकते हो, लिस्ट से आपको एक्सपायरीज में ट्रेड नहीं करना है तो वो भी कर सकते हो। पर अभी फ़िलहाल हम क्या करेंगे, हम री एंट्री को ऑन करते हैं।
हम री एंट्री को चार बार करते हैं। Let's say okay there is no S L so re entry on target four times क्योंकि एक मोमेंटम strategy है तो क्या पता मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है। थोड़ा कभी कभी आपने मार्केट को देखा है, ऐसे जाता है, फिर थोड़ा नीचे आता है। See in the camera थोड़ा ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है and then it just blast तो इस वजह से ना we we will be using ये चार री एंट्री और आप डरो मत, जो मैक्सिमम लॉस होगा ना टोटल एक दिन में, वो दो हज़ार से ज़्यादा नहीं होगा। ठीक है तो यहाँ हम प्रॉफिट को भी लॉक कर रहे हैं, यहाँ एम टू एम के साथ भी खेल रहे हैं हम। दो हज़ार रुपये से ज़्यादा हम एम टू एम में नहीं देने वाले। ठीक है, अब यहाँ हम I T M के साथ टेस्ट कर लेते हैं। Let's say I T M one and then let's run the back test. Okay, total profit is one ninety six. मैंने तीन लॉट क्यों डाला है आपको मैं अभी दिखाता हूँ। मेरे पास I think I bought the points तो बहुत सारे हैं। सो I T M one के साथ इस वन एटी एट बेसिकली यहाँ एवरेज लॉसेस हुए हैं जो पर ट्रेड वो एट हंड्रेड ट्वेंटी एट का हुआ है, जो मैक्सिमम लॉस हुआ है वो सिंगल ट्रेड में वो इलेवन ट्वेंटी सेवन का हुआ है। एंड then आप देख सकते हो जो maximum profit in a single trade है वो ट्वेंटी एट थाउजेंड का है। Risk to reward three is point twenty two है। तो I don't think risk to reward is very good, but maximum winning streak पाँच है और मैक्सिमम लॉसेस का ट्रेड दस है और एक सौ दो ट्रेड्स हुए हैं पूरे के पूरे। और ट्रेड हिस्ट्री ये रहा। तो मैंने यहाँ तीन क्यों ऐड किया, less one not one. So अगर हम वन ऐड करते हैं, हम वन ऐड करते हैं यहाँ, और अगर हम टैक्सेस एंड ब्रोकरेजेस को ऑन करते हैं, देन हम ब्रोकरेजेस को इंक्लूड करते हैं और हम I think Zerodha will charge बीस पर ट्रेड, और जैसे ही हम डन करेंगे ना तो हम हमारे में मैसिव डिक्रीज दिखेगा आपको प्रॉफिट में। Let's back test it with one lot and then I I see कि जितने भी ग्रीन थे वो सारे रेड हो जाएंगे। तो जब भी मैं कहता हूँ कि आप algo trading करो तो दो तीन लॉट्स के साथ करो। देखो प्रॉफिट कितना मैसिवली कट ऑफ हुआ है, ठीक है, या थर्टी थ्री थाउजेंड ही रह गया है। And now if I add a slippages of point five then it will be red nine thousand, ठीक है। तो स्लिपरेजेस को आपको हमेशा कंसिडर करना है। एक अच्छा brokerages point two point three देता है, कभी कभी आपके फेवर में भी होते हैं slippages depending on bid और आस्क। आपने अगर मार्केट में थोड़ा काम किया तो आपको पता होगा बिड और आस्क क्या है। तो हम बेसिकली तीन या फिर चार लॉट के साथ करें तो बेटर होगा। चार लॉट के साथ भी अगर आप बैक टेस्ट करते हो, आपका मैक्सिमम जो एस एल है ना वो सिर्फ दो हज़ार है, तो आप चार लॉट के साथ भी चाहो it's okay. I mean ये कोई ट्रेडिंग रिकमेंडेशन नहीं है, आप चार लॉट के साथ बैक टेस्ट कर रहे हो करो, it's okay for that. I mean आपको पहले से बैक टेस्ट में इसका वर्स्ट डेज पता है, वर्स्ट डेज में thirty one, twenty seven, ten thousand and return will be twenty two, ठीक है।
टोटल एम टू एम हम कंसिडर करेंगे टू थाउजेंड पर डे, ठीक है। एंड यहाँ पे हम प्रॉफिट भी लॉक कर रहे हैं, जब हम थाउजेंड रुपीज़ के प्रॉफिट में होंगे हम फाइव हंड्रेड को तुरंत लॉक कर लेंगे। अब यहाँ ट्रेड्स भी देखेंगे, risk to reward will go to three, three point zero zero. I don't know whether it's a good strategy और नॉट, बट मैं आपको यहाँ पे दो तीन चीज़ें point three zero percent and recalculate it and now we are into one sixty six two one one. तो मैं यहाँ दो तीन चीज़ें यहाँ सिखाना चाहता हूँ कि आप इन ब्रोकरेजेस कैसे इंक्लूड कर सकते हो। टैक्सेस एंड चार्जेस फिक्स होते हैं तो यहाँ डालने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से देख सकते हो क्या क्या टैक्सेस कटे हैं, एक्सचेंज चार्जेस कटे हैं एंड ऑल दोज। एंड फिर आप यहाँ पे एक और चीज़ जो मैंने इंपॉर्टेंट बताया वो ट्रेलिंग स्टॉप लॉसेज है, ट्रेलिंग ऑप्शन है। That means if you are in a profit of thousand then you will be locking five hundred rupees. फिर एम टू एम है, ये फीचर भी बहुत अच्छा है। Then I will go down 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 and then we have these things. तो बेसिकली इस, इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ ये था कि आप algotest को अच्छे से यूज़ कर पाओ, ठीक है। मैं इन्वेस्ट करता हूँ on backtest and all those ताकि आपका काम थोड़ा ईजी हो जाए। मैं आपको सिर्फ एक वे देता हूँ सोचने का कि आप और कौन-कौन सी strategies बना सकते हो। आप यहाँ प्ले अराउंड कर सकते हो, आप अंडरलाइन के पॉइंट्स, अंडरलाइन छोड़ो, आप ऑप्शन के पॉइंट्स के साथ भी खेल सकते हो, अंडरलाइन के पॉइंट्स के साथ भी खेल सकते हो, अंडरलाइन के परसेंटेज के साथ। I always select the best setting. यहाँ पॉइंट पच्चीस पॉइंट जैसे जाएगा will be going out. So average loss per trade है ये। मैक्सिमम लॉस जो एक सिंगल ट्रेड में हुआ है 1923 का, मैंने जैसा कि आपको बताया कि 2000 से ज़्यादा का मैक्सिमम लॉस नहीं होगा। और विन परसेंटेज सिर्फ 34% है, क्योंकि option buying के केस में विन परसेंटेज को अच्छा करना is kind of bad. I mean I am not saying win percentage को ऑप्टिमाइज करना is tough, I am saying bad, I am so sorry. Actually ये रात के साढ़े तीन बजे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, to be very frank. And let's say if we sell the call, sell the put, क्योंकि यहाँ सेल करते हैं पुट I T M one को और रिजल्ट्स में देखते हैं कि क्या चेंजेस आ रहे हैं। I always love to, you know, मैं हमेशा कहता हूँ कि आप सोचो, वाइडली सोचो। तो आप देख सकते हो यहाँ one lakh thirteen thousand eight hundred forty five rupees हुए हैं और जो मैक्सिमम ड्रॉडाउन आपका है वो डिक्रीज़ हो जाता है, जो maximum loss in a single trade है वो भी डिक्रीज़ हो जाता है, जो एवरेज लॉस है वो भी डिक्रीज़ होता है। लेट्स ब्रेक द रूल्स और हम यहाँ कॉल को ही शॉर्ट कर देते हैं। जब इंडेक्स का प्राइस पॉइंट टू परसेंट से अप होगा तो हम कॉल को शॉर्ट करेंगे। मे बी कभी कभी क्या होता है कि एकदम से जब मोमेंट होता है, गामा ब्लास्ट होता है, तो फिर कूल डाउन भी होता है। तो अगर ऐसा करे तो अच्छा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। So we will always be you know going for the put to short, क्योंकि ये एक मोमेंटम strategy है और यहाँ मार्केट को एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये ऊपर जाए, तो हम पुट को शॉर्ट करेंगे। जब हम एक्सपेक्ट करते हैं कि मार्केट नीचे जाए तो हम कॉल को शॉर्ट करते हैं, ठीक है। और जब हमें लगता है कि मार्केट ऊपर जाएगा तो उस केस में अगर आपको बाइंग साइड जाना है तो आप कॉल को बाय करोगे और नीचे जाएगा तो पुट को बाय करोगे। पर अगर आप शॉर्ट करना चाहते हो तो उसका उल्टा करोगे, वाइस वर्सा। आपको इतना कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, I know आप लोग फेमिलियर होंगे इन टर्म्स के साथ। तो let's say we want to buy put weekly I T M one ही रहने देते हैं। एक्चुअली ओ टी एम के साथ हमने टेस्ट किया था, अभी ओ टी एम के साथ कर लेते हैं पहले। Buy call weekly and let's go to the O T M one. A T M के साथ तो किया ही था। And let's run the back test for a while. Okay, so two lakh nineteen thousand if we are working with O T M, और ये बाय के साइड में ही है। अगर हम ओ टी एम टू पे जाएं लेट्स से, फिर ए टी एम का भी Backtest करेंगे। Let's wait for a while. Backtest data आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो don't forget to check the description. यहाँ दो लाख पाँच हज़ार, तो ओ टी एम वन तक हम कंसिडर कर सकते हैं। इफ़ हम ए टी एम में जाके काम करें तो what will be the results? Two eighty five था I think last time, so whether it's going to forty two. So O T M will be the best, maybe A I T M will be the best, even O T M one will be best, क्योंकि ओ टी एम वन अगर अच्छा मूवमेंट आता है, हम यहाँ पे कोई टारगेट तो लगा नहीं रहे हैं, तो अगर ओ टी एम वन में अच्छा मूवमेंट आता है तो it will go up, like आप एकदम से बड़े मूव को कैप्चर कर पाओगे। यहाँ देखोगे तो आपको किसी किसी मंथ में पाँच हज़ार का, इवन फैब में आपको दस हज़ार का लॉस होता है, may be budget and all की वजह से हुआ हो ये। और यहाँ सब छोटे छोटे लॉसेज हैं, यहाँ छोटे छोटे, यहाँ फैब में हमेशा लॉस होता है, तो आप कंसिडर कर सकते हो कि इस strategy को फैब में रन नहीं करना है। तो this is what four dimensional thinking is. मैं यहाँ यही तो बिल्ड कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे आपको रेडी टू यूज़ कुछ भी नहीं देता हूँ, मैं यहाँ सिर्फ आपको सिखाने के लिए हूँ। मैं आपको बताता हूँ कि strategies बनते कैसे हैं। बहुत रेयर यूट्यूबर्स हैं जिन जो बताते हैं कि strategy कैसे बनता है, रेदर देन वो बना के सीधे दिखा देते हैं कि ये है वो है फलाना है पता नहीं क्या क्या। मैं बेसिकली ट्राई करता हूँ कि आपको सिखाऊँ, आप सेल्फ मेड हो जाओ कि आपको strategies कैसे बनानी है। Now let's do it for the put. So we want to buy put weekly strike price O T M one. यहाँ हमने कॉल के साइड में क्या देखा था, two nineteen five ninety two. अब हम चाहते हैं अंडरलाइंग परसेंटेज उतने से ही डाउन रहे। And let's run the back test.
So we'll be getting 70,000 input. Let's add one more, and this time we will be going underlying percentage up. अब दोनों को कंबाइन करके देखते हैं, ठीक है। Full lot buy put weekly and यहाँ पे ओके, यहाँ पे पुट है, यहाँ पे कॉल करते हैं, underlying percentage up by two point zero point two, maybe zero point three will work. This time will test with zero point three. Okay, so start back testing. Let's see how, how this thing gonna work. क्योंकि यहाँ हमने दो लेग्स ऐड किए हैं, we will be expecting good profit. So our profit decreases and, uh, maximum drawdown is 31. तो okay, so 10, 25, 0.3. Okay, 0.2 के साथ हम कर रहे थे तो 0.2 ही कर लेते हैं। 0.2 is a huge move. Let's, uh, run the back test again 0.2 के साथ. And we have 255 if we trade call and put both. But आप देख पाओगे ब्रोकरेजेस इंक्रीज हो जाते हैं आपके, छब्बीस हज़ार ब्रोकरेजेस लग जाते हैं अगर मैं यहाँ से पुट को हटा दूँ। इफ़ यू आर लुकिंग कि कॉल अच्छा कर रहा है तो आप पुट में नहीं जाना चाहते, तो अगर मैं पुट को हटा दूँ तो आपके ब्रोकरेजेस पे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ेगा। ब्रोकरेजेस और टैक्सेस कम हो जाएँगे, जितना कम ट्रेड्स उतने ज़्यादा ब्रोकरेजेस और टैक्सेस। देखो छब्बीस हज़ार से अठारह हज़ार हो गए, तो ये सब कंसिडर कर सकते हो। Point two five percent, basically point five percent भी कंसिडर कर सकते हो। तो दिस विल बी दिस। यहाँ तक आपको ये समझ में आया होगा कि आप जब स्ट्रैटेजी बनाने बैठोगे तो आप फोर डायमेंशनल कैसे सोचना है, ठीक है। This is it, this is educational video. यहाँ मैं आपको लिटरली सेल्फ मेड बनना सिखाता हूँ, नथिंग स्पेशल लाइक कि मैं रेडीमेड कुछ दे रहा हूँ और कह रहा हूँ यूज़ कर लो। मैं सेबी रजिस्टर्ड हूँ भी नहीं कि मैं आपको कुछ कहूँगा, रिकमेंड करूँगा। ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। CashParency एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है। स्टार्टिंग से ही हमने, अ, टिप्स और बाकी चीज़ों को नहीं प्रमोट किया है। So let's go to our website, देखते हैं कैसा दिखता है। आपका नीचे लिंक है वेबसाइट का, आप CashParency पे जाओगे, ये हमारी वेबसाइट है। देन आप यहाँ डिजिटल प्रोडक्ट्स चेक कर सकते हो। अगर हमारी टीचिंग स्टाइल अच्छी लगती है तो आप इनमें से कोई भी, अ, ट्राई कर सकते हो। They are at a very nominal price. Prices बढ़ते घटते रहते हैं, इंक्लूडिंग, uh, यू नो, uh, घटते तो नहीं है, basically we launch in a low price and then we increase it. तो यहाँ तक, uh, क्लियर है, आप इनमें से कोई भी ट्राई कर सकते हो। अगर आपको ट्राई करना है तो लेट्स गो बैक। आप मुझे Instagram पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो, यहाँ मैं पर्सनली आपको रिप्लाई कर दूंगा।
तो अगर आपको मुझसे पर्सनली कुछ पूछना है तो आप Instagram का यूज़ कर सकते हो। कभी कभी रिप्लाईज लेट आ सकते हैं क्योंकि आप देख रहे हो कि मैं घर पे नहीं हूँ फ़िलहाल। फ़िलहाल I am using my friend's studio. पिछले वीडियो में जो हमने बिहाइंड द सीन दिखाया था उसमें मैंने क्लियरली दिखाया था कि मैं अपने घर पे नहीं ही हूँ, दूसरी जगह पे हूँ। सो Backtest डाटा का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा और कौन सा लिंक होगा, इस strategy का होगा, दिस strategy. ओके, सो इसका लिंक दूंगा मैं आपको। ये क्या है, ओ टी एम वन पे टेस्ट किया गया है। ओके, ओ टी एम वन इसका देता हूँ, ठीक है। अगर आपको और लिंक्स चाहिए तो आप Instagram पर रिक्वेस्ट कर सकते हो। ये रहा, मैंने डाउनलोड कर लिया। ये सेम लिंक मैं गूगल ड्राइव पर अपलोड करके आपको दे दूँगा। तो this is it, this is the strategy part. So let's see what else we have. So आप अगर मुझसे पर्सनली कनेक्टेड रहना चाहते हो तो आप Telegram का यूज़ कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Telegram ज्वाइन कर लेना। और देखना आप बहुत सारा फेक नाम का भी Telegram बना देते हैं ये लोग, तो आप Telegram को ज्वाइन कर लेना। And thank you so much for being with CashParency. हमने CashParency को लिटरली साथ में मिलके बनाया, तो आ, हम हर चीज़ के बारे में काफ़ी ट्रांसपेरेंट होते हैं, कुछ you know ड्रीम नहीं बेच रहे होते हैं, लॉजिकल चीज़ें सिखा रहे होते हैं। That is it. Thank you so much for watching. Keep connected with CashParency. Hope you like this video. अगर आपको पसंद आया हो वीडियो तो please go ahead and like, share and subscribe. And that that is it. इसी बस यही मांग रहा हूँ आपसे, लाइक करो, सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो इफ पॉसिबल है, जिनके साथ जो आपको लगता है कि हेल्पफुल हो सकता है। All the best, keep trading. जल्दी मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ। इस बार क्वांटमैन, क्वांटमैन के वीडियो के साथ मिलेंगे। बहुत हो गया algotest, अब क्वांटमैन के साथ मिलेंगे। बेसिकली मैं नो कोड algo trading को प्रीफर करता हूँ क्योंकि हम में से बहुत सारे ट्रेडर हैं जिनको कोडिंग तो आई मीन कोडिंग करें या ट्रेडिंग करें वो क्या करें, तो basically no code algo trade एक हमारे लिए सॉल्यूशन है कि हम सब कर सकते हैं। Thank you so much for watching. यहाँ तक आपने देखा तो please keep connected with CashParency। और जिन लोगों ने हमारा you know paid membership YouTube पे ज्वाइन किया उनके लिए uh, दिल से थैंक यू। आप लोगों के सपोर्ट की वजह से ये सब पॉसिबल हो सकता है, हो पाता है। All the best, keep trading.